लेटिस्ट न्यूज के लिए सब्सक्राइब करें और न्यूज अपडेट के लिए बेल आइकॉन पर प्लिक करें पर अभनपूर के समीप के ग्राम गाता पार में खुद ग्राम पंचात के सरपंच द्वारा अवेद मुरम खननन कर रहा है साथ ही जिन ट्रेक्टरों को मुरम कार्य में लगाया गया है जिसमें रजिस्ट्रेशन नमबर भी इसपस्ट नहीं दिखाई दे रहा है वहीं अगर पंचायत के सरपंच द्वारा ही अविध तरीके से मुरम खुदाई करे तो खनेज भी भाग के अधिकारी द्वारा कारिवाही कहां करेंगा आपको बता दें कि इस तरह से अविध मुरम माफियो द्वारा ग्राम गाता पार के अन्ने कि स्थलो पर से लाखो रुपए का मुरम अविध तरीके से चोरी कर सासन को रायल्टी के रूप में मिलने वाली रासी को चुना लगाने में कोई कसर नहीं छोड़ा जा रहा है वही महाच 3 किलो मीटर की दूरी में बलॉक मुख्याला है पर अधिकारियों को जानकारी होने के बाद भी ना ही जांच करते हैं और ना ही कारिवाही और खनिज विभाग के अधिकारियों को फोन द्वारा सुचना देने पर जांकने भी नहीं आते हैं इससे साब जाहिर होता है कि मुरम माफ्या और खनिज विभाग के अधिकारियों की आपसी मिली भगत से मुरम की अविद निकासी कर सासन के कोस को चुना लगाने में लगा हुआ है जिन पर खनिज विभाग के द्वारा कोई कारिवाही नहीं हो रही है कलिपा 28 के लिए अभनपूर से दीपाग परमा की रिपोर्ट परमाली कोने रिटेस कर रिटेस कर रिटेस काई कमाली के सबके इन चार्ज होई है तोर करा नहीं दो पूसत्त है आज कितने ट्रिप यहां चल गया है कि अ कि अधिन चले याप पांच अधर कहा जा रहे है दो रही है कुछ पांच के पास होँ छुछ आप कहा रहे है तो हिटेस कहा है तो इस जो सब्सक्राइब अगर अप्राइब ए बहार है आपका नाम ही वे कहां aí for more news updates do subscribe like share and comment clipper 28